नमस्कार दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी आपके घर में हमेशा वास करें और आप पर अपनी कृपा हमेशा बनाए रखें। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि कुछ फालतू चीज़ों को घर से बाहर निकाल दिया जाए। हमारे घर में रखी हुई ये चीज़ें नेगेटिव एनर्जी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा फैलाती हैं और अच्छे वक्त को भी बुरे वक्त में बदल देती हैं। धन दौलत पाने के लिए माता लक्ष्मी की कृपा बहुत ज़रूरी होती है। धर्मशास्त्रों में धन की देवी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए और उनकी कृपा पाने के लिए कई तरीके बताए गए हैं ताकि लोग सुख समृद्धि के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। माता लक्ष्मी की आराधना करने और उनको प्रसन्न करने के उपाय के लिए शुक्रवार का दिन सर्वश्रेष्ठ होता है, क्योंकि यह दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। शुक्रवार के दिन भक्त माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए उनका व्रत रखते हैं, विधि विधान से उनकी पूजा करते हैं। इस दिन माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाने और कन्याओं को इसका प्रसाद बांटने से बहुत लाभ मिलता है। इसके अलावा माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए घर, दफ्तर या फिर दुकान में हमेशा साफ सफाई रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए जानते हैं कि घर से किन फालतू चीज़ों को निकाल देना माता लक्ष्मी के आगमन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो पहली चीज़ है फटे पुराने अनुपयोगी कपड़े। कभी भी घर में अनुपयोगी या फिर फटे पुराने कपड़े नहीं रखने चाहिए, उन्हें किसी ज़रूरतमंद को दान कर देना चाहिए। वहीं साफ सफाई के कामों के अलावा अन्य किसी भी काम में या फिर पहनने में फटे कपड़ों का उपयोग नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपके पास आने वाला पैसा रुकने लगता है और आपके लिए धन हानि के योग बनने लगते हैं। दोस्तों, दूसरी चीज़ है सूखे और कांटेदार पौधे। हरे भरे पौधे, खूबसूरत फूल घर के वातावरण को महका देते हैं, उसे सकारात्मक ऊर्जा से भर देते हैं। लेकिन सूखे पौधे या फिर कांटेदार पौधे घर को नेगेटिव एनर्जी से भर देते हैं। इसीलिए ऐसे नकारात्मक माहौल में माता लक्ष्मी कभी भी निवास नहीं करती हैं। हमें तुरंत ऐसे पौधों को हटा देना चाहिए। तीसरी चीज़ है टूटी हुई अलमारी। घर में, दुकान में या ऑफिस में टूटी हुई अलमारी का होना बहुत ही नुकसानदायक होता है। ऐसी अलमारी पैसों का हमेशा नुकसान कराती हैं और इसमें कभी भी पैसे टिकते नहीं हैं। यदि आपके घर में भी ऐसी कोई अलमारी है तो उसे तुरंत बाहर कर दें। चौथी चीज़ है जंग लगे ताले और ख़राब इलेक्ट्रॉनिक सामान। घर के सदस्यों की तरक्की को रोकने के लिए जंग लगे ताले ही काफ़ी हैं। वहीं खराब और बंद पड़े इलेक्ट्रॉनिक सामान घर की सही सलामत चीज़ों को भी खराब कर देते हैं। अगर आप भी अपने घर के अंदर सुख समृद्धि चाहते हैं तो तुरंत ऐसे सामानों को बाहर कर देना चाहिए। पांचवी चीज़ है टूटी हुई मूर्ति। अगर आपके घर में या मंदिर में कोई भगवान की खंडित मूर्ति हो या फोटो हो तो उसे शुक्रवार के दिन बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। छठी चीज़ है टूटे हुए बर्तन। कांच, चीनी मिट्टी, स्टील या फिर किसी भी धातु के टूटे फूटे दरार वाले बर्तन किसी अमीर इंसान को भी गरीब बना सकते हैं। शुक्रवार के दिन आप इन बर्तनों को घर से बाहर कर दें और फिर देखें कि आपके कैसे दिन बदलने लगेंगे और आपकी किस्मत, आपका भाग्य चमक उठेगा। नमस्कार।